ये ककाटू अपने फैदर से अपना ड़स क्यों निकलते हैं? Well, let me explain it to you. जिस तरह इंसान बात लेके, यानि ना के अपने हाईजीन या सफाई का ध्यान रखते हैं, उसी तरीके से बर्ड्स भी करते हैं. मगर कुछ रीजन जैसे औस्टेलिया या अफ्रीका में जहाँ पानी आसानी से नहीं मिलता, तो वहाँ के बर्ड्स जैसे काकाटू या अफ्रिकन ग्रेक क्या करते हैं? वेल, ये बर्ड्स अपने फैदर से वाइट पाउडर या फैदर डस्ट पोडूस करते हैं, जो के ना सिर्फ वाटर रपलेंट होते हैं, बलके बाहर की धूल मिट्टी को भी चिपका कर रखते हैं. और फिर ये बर्ड्स आराम से बैटके प्रिनिंग करते हैं, यानि अपने फैदर की डस्ट को क्लीन करते हैं, जिससे इनकी सफाई हो जाती है, और बर्ड्स अपनी हाइजीन का खयाल रखता है. तो जितना बर्ड पाउडर डाउन करेगा, उतना ही बर्ड हेल्थी होगा. So next time, अगर आप अपने बर्ड के फैदर डस्ट निकलते हों, तो परेशान मत हों, क्योंकि आपका बर्ड एक हेल्थी बर्ड है. For more such interesting knowledge about exotic birds, follow me on my social media handle.